Hello everybody, welcome to Magnet Brains. मैं हूं अनीशा, आपकी अपनी इंग्लिश एजुकेटर, और आज मैं स्टार्ट करने वाली हूँ क्लास 12 की जो आपकी kaleidoscope बुक है, जो कि आपकी इलेक्टिव बुक है, उसका चैप्टर नंबर 2 जिसका नाम है eveline. और आज कवर करूँगी मैं इसकी summary. अगर आपने मेरे एक्सप्लेनेटरी वीडियोस नहीं देखे हैं इस चैप्टर के तो जल्दी से जाके देख जाइए और देख के आइए। और इस वीडियो के जो एक्सप्लेनेशन है, इस चैप्टर के जो एक्सप्लेनेशन है, उसको मैंने 2 पार्ट्स में डिवाइड किया है, part 1 and part 2. So do not forget to watch both the videos. And now let's begin with our summary. Eveline, a story written by James Joyce, is a story about a girl named Eveline Hill who sits at a window in her house and looks out onto the street while recalling her childhood. तो ये जो स्टोरी है जिसका नाम eveline है, इसको किसने लिखा है? जेम्स जॉयस ने लिखा है, जो कि ऑथर है इस चैप्टर की। ये स्टोरी एक लड़की के बारे में है जिसका नाम है eveline हिल। इसका पूरा नाम है eveline हिल। ये 19 इयर्स ओल्ड है। ये लड़की शाम के समय अपने घर की विंडो पर बैठ जाती है और सामने जो स्ट्रीट है, जो सड़क है, उसको देखने लगती है और पूरा अपना चाइल्डहुड, पूरा अपने बचपन की जो अच्छी मेमोरीज़ है, गुड मेमोरीज़ है, वहाँ बैठकर रिकॉल करती है, याद करती है और बहुत ज़्यादा डीप थिंकिंग, सोच विचार करती है। That time she used to play with other children in a field now developed with new homes. तो वो याद करती कि अभी जो मैं सड़क देख रही हूँ, जब मैं छोटी थी तो यहाँ पे मैं, यहाँ पे एक बड़ी सी फील्ड, एक बड़ा सा मैदान हुआ करता था, जहाँ पर मैं इस पूरे एरिया के दूसरे बच्चों के साथ, अपने भाई बहनों के साथ यहाँ पर खेला करती थी। और अब फाइनली बेलफास्ट नाम, मतलब अब इतने साल, कुछ साल पहले बेलफास्ट नाम की एक जगह है यूके में, वहाँ से एक आदमी आया, उसने वो पूरा फील्ड खरीद लिया और वहाँ पे अब घर बना दिए। तो बच्चों की कहीं ना कहीं खेलने की जगह चली गई। She thinks about her abusive father with whom she lives and to the idea of freeing herself from her hard life jobs as a shop worker and a nanny to support her younger siblings and her father. वो सोचती है अपने अब्यूजिव फादर के बारे में कि मेरे जो फादर हैं कितने अब्यूजिव हैं, मुझे चिल्लाते हैं, डांटते हैं, मारते हैं, मुझे बहुत हार्ड वर्क, बहुत मेहनत का काम कराते हैं पूरे घर का, और उन्हीं के साथ वो रहती है घर में। और उसके दिमाग में एक आइडिया आता है कि मैं अपने आप को फ्री करना चाहती हूँ, मैं अपने आप को आज़ाद करना चाहती हूँ इतने हार्ड लाइफ जॉब से कि मैं घर पे इतना काम कर रही हूँ, इतनी मेहनत कर रही हूँ, और जो मेरे दो छोटे भाई बहन हैं उनकी नैनी की तरह काम कर रही हूँ। यानी मैं, मैं यानी इसकी मदर जब ज़िंदा थी, अब इसकी मदर की डेथ हो गई है, तो eveline की मदर जब उनकी डेथ हो रही थी तो उस रात, डेथ के रात उसने प्रॉमिस करा अपनी बेटी eveline से कि छोटे भाई बहनों का और घर का ख्याल रखना जब तक तुम रख सकती हो।
तो ये बेचारी सोचती है कि मेरी लाइफ कितनी हार्ड है, कितनी टफ, कितनी डिफ़िकल्ट है। छोटे भाई बहनों की जो यंगर सिबलिंग्स है, छोटे भाई बहन हैं, उनको इतना ध्यान रखना पड़ता है कि वो स्कूल जा रहे हैं, टाइम पे खा रहे हैं, सो रहे हैं, और साथ में एक शॉप वर्कर भी हूँ मैं, यानी मैं एक छोटी शॉप, एक स्टोर पे काम करती हूँ, तो घर का देखूँ, फिर शॉप का देखूँ, फिर छोटे बच्चों को देखूँ, उसके बाद मेरे जो फादर हैं वो इतने अब्यूज़िव हैं, इतना मारते हैं, पीटते हैं, लड़ाई झगड़ा करते हैं घर में, और मुझे इन लोग के साथ रहना पड़ता है, तो मैं यहाँ से कहीं भाग जाती हूँ, मुझे इन लोगों के साथ नहीं रहना। अब इसको अकेले तो भागना नहीं था, इसको भागना था फ्रैंक नाम के एक लड़के के साथ जो कि एक सेलर था। वो उसको बहुत लव करता था, ये भी उसको लव करती थी, तो इसको यहाँ से भाग के उसके साथ कहीं दूर अर्जेंटीना में जाना था जहाँ से वो आया था। Eveline faces a difficult dilemma, remain at home like a dutiful daughter और leave Dublin with her lover Frank who is a sailor. तो eveline बहुत डिलेमा में, बहुत कंफ्यूजन में आ गई कि क्या मैं यहाँ पर घर पर ही रहूँ एक ड्यूटीफुल या एक रिस्पॉन्सिबल बेटी की तरह, जिसने कभी अपनी मरती हुई माँ को ये वादा दिया था कि ठीक है मैं इस घर को और सबके ख्याल रखूँगी मैं, या मैं डबलिन नाम का ये जो शहर जहाँ वो लोग आयरलैंड में रहते हैं, या ये शहर छोड़कर अपने लवर फ्रैंक के साथ चली जाऊँ कहीं दूर जो कि खुद एक सेलर है, सेलर जो शिप्स में, शिप्स में जिसका जॉब होता है। He wants her to marry him and live with him in Buenos Aires, and she has already agreed to live with him in secret. Frank चाहता है कि eveline उससे शादी कर ले और उसके साथ ब्यूनोस एरीज जाके रहे। ब्यूनोस एरीज कैपिटल सिटी है अर्जेंटीना की, जहाँ से फ्रैंक आया है। तो वो चाहता है वो डबलिन छोड़ के शादी करके उसके साथ वहीं चले। और सीक्रेटली चुपचाप में eveline ने इस चीज़ पे एग्री भी कर लिया कि ठीक है मैं अपना घर बार छोड़ के तुम्हारे साथ भाग चलूँगी, एलोप करूँगी। एलोप मीन्स किसी लड़के के साथ चुपचाप भाग जाना। तो उसने सोचा कि मैं भाग जाऊंगी तुम्हारे साथ क्योंकि वैसे ही मेरी ज़िंदगी यहाँ पे बहुत हेल, बिल्कुल नर्क हो गई है। Eveline also recalls Frank's courtship of her was pleasant until her father began to voice his disapproval and fought with Frank. After that, the two lovers met silently. तो उसी विंडो पे बैठे बैठे जो वो सोच रही है, उसको बहुत सारे ख्याल आ रहे हैं। उसमें से एक ख्याल उसको वो भी आता है कि कब फ्रैंक की फ्रैंक और उसकी कोर्टशिप कितनी अच्छी थी। कोर्टशिप यानी कि जिस दिन वो, से वो लोग मिले थे और आज की डेट तक जो पूरा अफेयर का टाइम पीरियड है उनका, वो कोर्टशिप होता है। तो वो अपने कोर्टशिप को भी याद करती कि कितना अच्छा, कितना बढ़िया टाइम था कि फ्रैंक मिलता था, मुझे घर छोड़ने आता था, मुझे मेरे स्टोर जहाँ पे मैं जॉब करती थी वहाँ मेरे को मिलने आता था, हम बोहेमियन गर्ल नाम के ओपेरा शोज़ देखने जाते थे, सब कुछ कितना अच्छा था, मुझे कितनी अपनी बातें शेयर करता था। लेकिन फिर जैसे ही eveline के फादर को पता चला eveline और फ्रैंक के रिलेशनशिप के बारे में, तो उसके फादर ने बहुत फॉट यानी बहुत लड़ाई कर ली फ्रैंक से, और उसके बाद दोनों लवर्स फ्रैंक एंड eveline को सीक्रेटली यानी चुपचाप मिलना पड़ा, लोगों से छुप के। As Eveline reviews her decision to embark on a new life, she begins to favor the sunnier moment, memories of her old family life when her mother was alive and her brother Harry was living at home, and notes that she did promise her mother to dedicate herself to maintaining the home. अब eveline खिड़की पर बैठी हुई है, आज रात की उसको बोट कैच करनी और भागना है फ्रैंक के साथ। तो जब वो विंडो पे बैठी है, बहुत डीप थिंकिंग कर रही है, तो वो बार-बार सोचती है कि क्या मैं सही कर रही हूँ कि गलत कर रही हूँ, क्या मुझे भागना चाहिए या मुझे यहीं रहना चाहिए, क्या मैं अपनी मदर से किया हुआ वो प्रॉमिस तोड़ दूँ जो मैंने एक बेटी होने के नाते उनसे किया था कि मैं घर को जोड़े रखूँगी। वो अब उन सारे सनियर मेमोरीज, सनियर मेमोरीज यानी गुड मेमोरीज, कुछ अच्छी यादों को रिकॉल करती है, याद करती है जब उसकी माँ जिंदा थी, जब उसके फादर इतने बुरे नहीं थे, काफ़ी अच्छे थे, बहुत अच्छे से ट्रीट करते थे। उसको याद आता है कि मेरी माँ की डेथ से पहले हम लोग पिकनिक मनाने गए तो मेरे फादर ने मेरी माँ की बहुत फ़नी वाली हैट पहनी और डांस करके हम सब बच्चों को हंसाया। फिर जब मेरी माँ की डेथ हो गई थी उसके बाद एक दिन मेरी तबीयत ख़राब थी तो कैसे मेरे फादर ने घोस्ट वाली स्टोरी, भूत की कहानी मुझे सुनाई और मेरे लिए टोस्ट बना के भी लाए थे। तो उसको ये सब चीज़ें याद आ रही थी। उसको याद आ रहा था कि कैसे जो मेरा सबसे बड़ा भाई अर्नेस्ट है उसकी डेथ हो गई, छोटा भाई हैरी जो है वो चर्च डेकोरेट करने के बिजनेस में, वो भी बहुत अच्छा है लेकिन बिजनेस से की वजह से बाहर ही रहता है, बस पैसे भेजता है अपने फादर को। तो अब ना वो कहीं ना कहीं इस डिलेमा में, इस कन्फ्यूजन में है कि अच्छी चीज़ें भी उसको याद आ रही हैं, तो वो सोचती है कि मैं जाऊं कि नहीं जाऊं। She thinks that her life at home, cleaning and cooking is hard, but perhaps not the worst option. Her father is not always mean after all. तो वो सोचती है कि ठीक है, भले मेरी घर पे लाइफ बहुत डिफ़िकल्ट है, मुश्किल है, मुझे बहुत साफ़ सफाई करनी पड़ती है, कुकिंग करनी पड़ती है, भाई बहनों का, फादर का, सबका ख्याल रखना पड़ता है, सब कुछ बहुत हार्ड है, पर शायद कोई वर्स्ट ऑप्शन नहीं है, यानी कोई ऐसी भी कोई बदतर ज़िंदगी में मैं नहीं जीती कि मुझे भागना पड़ रहा है एक लड़के के साथ। उसके फादर कोई इतने मीन नहीं थे, हमेशा से ऐसे नहीं थे, वो तो अब ओल्ड हो गए हैं, मदर की डेथ के बाद इस तरीके का थोड़ी हरकतें करते हैं, बट इतने बुरे भी नहीं हैं उसके फादर, ये वो ऐसा सोचती है। She remembers her mother's sad life and wants to escape the same fate by leaving with Frank. वो सोचती है देर भी हो रही है, शाम का समय हो रहा है, रात को उसको भागना भी है फ्रैंक के साथ, बट वो फिर भी वहीं बैठी रहती है और सोचती है कि कैसे मेरी माँ ने अपनी पूरी ज़िंदगी सैक्रिफाइसेस किए।
मेरे फादर हमेशा से उनके साथ बुरा व्यवहार करते थे और मुझे सेम फेट, यानी सेम फेट मतलब सेम डेस्टिनी, यानी सेम किस्मत नहीं चाहिए अपनी माँ जैसी, क्योंकि मेरी माँ ने पूरी ज़िंदगी सैक्रिफाइस की और लास्ट में वो क्रेजीनेस में यानी पागलपन हो गई थी और मर गई थी। उनको बहुत बीमा-, बीमारियों ने जकड़ लिया था। तो वो कहती है कि मुझे अपनी माँ जैसी दर्दनाक मौत नहीं मरनी, मैं फ्रैंक के साथ भाग जाऊंगी क्योंकि मुझे भी खुश रहने का हक है। आखिर में in the end Eveline waits in a crowd to board the ship with the Frank. Finally Evan, uh, Eveline जो है वो बोट स्टेशन पे पहुंच जाती है और फ्रैंक के साथ भागने की के लिए रेडी होती है। बहुत भीड़ होती है बोट स्टेशन पे, वहाँ खड़ी रहती है, सोचती है, बहुत कंफ्यूज्ड होती है वो, बिल्कुल नम सुन हो जाती है, उसको बहुत डिस्ट्रेस टेंशन से बिल्कुल पीली पड़ जाती है वो। She appears detached and worried and prays to God for direction. उसको फ्रैंक से बिल्कुल डिटैचमेंट होने लगी, मतलब ऐसा लग रहा था वो उखड़ी उखड़ी बिहेव कर रही है और बहुत ज़्यादा वरिड टेंशन में थी। और भगवान से वो प्रेयर कर रही थी कंटिन्यूसली, उसके लिप्स प्रेयर में चल रहे थे कि मुझे डायरेक्शन दिखाओ, रास्ता दिखाओ कि मेरी सही ड्यूटी क्या है, क्या मुझे भागना चाहिए कि नहीं। When the boat whistle blows and Frank pulls her hand to lead her with him, Eveline resists. Finally boat की विसल बजी कि चलो सब पैसेंजर अंदर बैठो। eveline का हाथ पकड़ा फ्रैंक ने कि चलो बोट में बैठे। उसने आयरन रेलिंग्स यानी लोहे के सरिये पकड़ लिए और रेजिस्ट करने लगी कि मुझे नहीं जाना। She holds the iron railings as Frank is swept into the crowd moving towards the ship. वो रेलिंग पकड़े रखती है, फ्रैंक उसको बार बार बुलाता है, एवी एवी eveline आ जाओ, बट वो कहती है नो नो, उसको समझ ही नहीं आता। और इतनी भीड़ होती है कि भीड़ से बहते हुए स्वे होते हुए फ्रैंक अपने आप भीड़ के साथ बोट में पहुंच जाता है और एवी बहुत टाइटली लोहे की रेलिंग्स पकड़ी हुई रहती है और नहीं जाती। He continually shouts, come, but Eveline remains fixed to the land, motionless and emotionless. वो कंटिन्यूसली वहाँ से चिल्ला रहा होता है फ्रैंक कि कम आओ, बोट जा रही है eveline चलो, लेकिन वो आयरन रेलिंग्स को पकड़ के बिल्कुल फिक्स्ड, बिल्कुल ज़मीन से चिपक के जैसे खड़ी हो गई थी, बिल्कुल मोशनलेस, ना हिल रही थी ना ढुल रही थी और बिल्कुल इमोशनलेस हो गई थी। जब फ्रैंक ने उसकी आंखों में देखा तो फ्रैंक को eveline की आंखों में ना तो उसके लिए प्यार दिखा, ना कोई इमोशन दिखा, ना फेयरवेल, ऐसा भी नहीं लगा कि उसको विदाई कर रही है, एक बाय तक नहीं बोला उसने। और बिल्कुल कोल्ड लुक था उसकी आंखों में, जैसे कि वो जानती ही नहीं है फ्रैंक को। और फाइनली वो एंड में नहीं गई, अपनी माँ का प्रॉमिस रखा और एक ड्यूटीफुल डॉटर का उसने काम किया, वो भागी नहीं।
And here we come to the end of the summary. I hope आपको ब्यूटीफुल summary बहुत अच्छी लगी होगी। आप चाहें तो हमारे वीडियोस यूट्यूब पर भी देख सकते हैं। जो वहाँ ना मिले तो गूगल पे जाइए, हमारी वेबसाइट का नाम डालिए which is magnet brains dot com and जैसे आप वेबसाइट पर जाएंगे इस तरीके का एक पेज आएगा। अगर आपको क्लास 12th के वीडियोस देखने तो इस ऑप्शन पे क्लिक करिए। जैसे ही आप क्लिक करेंगे इस तरीके का एक पेज आएगा। यहाँ पे क्लास 12th kaleidoscope का ऑप्शन है, आप इसे क्लिक करिए। जैसे ही आप क्लिक करेंगे जो मेरे लिस्ट ऑफ वीडियोज़ हैं आपके सामने इस तरीके से आ जाएंगे। फॉर एग्जांपल आपने इस टॉपिक पे क्लिक किया, जैसे ही आप क्लिक करेंगे मेरा वीडियो आपके सामने प्ले होना स्टार्ट हो जाएगा। And do not forget to like, subscribe and share our YouTube channel, क्योंकि Magnet Brains free of cost quality education आपके घर तक पहुंचा रहा है। तब तक के लिए bye bye and take care.